Hello guys, welcome to Technical Mathvbn channel. इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा ये क्वेश्चन है two raise power twenty plus two raise power twenty plus two raise power twenty plus two raise power twenty. इसको सिंप्लीफाई कैसे करते हैं, simplification ट्रिक आपको इसमें सिखाऊंगा। और ये C S S C, C G L, C H S L, railway, bank और किस तरह के डिफरेंट एग्जाम में ये इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। First of all you can see that जो यहाँ पे बेस है वो टू है, पावर ट्वेंटी है, बेस टू है, पावर ट्वेंटी है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम ऐसे करते हैं टू रेज पावर ट्वेंटी हम इसको कॉमन लेते हैं, तो यहाँ पे आपके पास बच जाएगा वन, ठीक है, वन आ जाएगा आपके पास वन, और उसके बाद आपके पास यहाँ पे प्लस का साइन, यहाँ पे भी इसका वन प्लस का साइन, यहाँ पे भी इसका वन प्लस का साइन, यहाँ पे भी वन, ये ब्रैकेट क्लोज, क्लियर। यहाँ पे आ जाएगा टू रेज पावर ट्वेंटी और इसको काउंट कर लें वन टू थ्री फोर, ये फोर हो जाएगा, क्लियर। अब गाइस आपके पास आ गया two raise twenty multiply by four. Four को हम इस तरह से लिख सकते हैं, सॉरी फोर को हम लिख सकते हैं, फोर को हम लिखते हैं टू रेज पावर टू लिख सकते हैं हम फोर को। वो कैसे लिखेंगे ये देखें जी, फोर इज इक्वल टू है two multiply two is equal to two raise power two, clear. अब हम क्या करेंगे यहाँ पे two raise power twenty multiply two raise power two, clear. You can see that base two base two. जब गाइस बेस सेम हो तो हम क्या करते हैं, बेस को लिख के उनकी पावर्स जो हैं उनको सम अप कर देते हैं, यानी कि ट्वेंटी प्लस टू उनकी पावर जो है वो एड अप हो जाती हैं। तो गाइस यहाँ पे आपके पास आंसर आ जाएगा two raise power twenty two. This is the answer of this question. ये है क्वेश्चन था two raise power twenty, two raise power twenty, two raise power twenty, two raise power twenty. तो इसकी simplification गाइस आपके सामने आ गई है टू रेज पावर ट्वेंटी टू। ये सारा हमने प्रोसीजर इसको किया और इस तरह के क्वेश्चन आते हैं आपको विद इन अ मिनट या हाफ मिनट आपने इसको सोल्व करना होता है। तो अगर आपको इस तरह का इसको आता होगा तो आप इजीली कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video.